नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका EPS 95 minimum pension बढ़ोतरी के एक और वीडियो में। साथियों, आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे तीन महत्वपूर्ण अपडेट जो 3 सितंबर 2024 तक हमें प्राप्त हुए हैं। तीनों ही अपडेट जुड़े हुए हैं EPS 95 minimum pension बढ़ोतरी को लेकर। तो साथियों, पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। तो साथियों, सबसे पहला अपडेट निकल कर आ रहा है EPS 95 राष्ट्रीय संघर्ष समिति का बुल्ढाना में जो क्रमिक अनशन चल रहा आज उसका 2080वां दिन है, यानी करीबन छः वर्ष और 255 दिन आज की तारीख में हो गए हैं। यहाँ पर आपको बता दें EPS 95 pensioners की तरफ से चेन हंगर स्ट्राइक लगातार छः वर्षों से जारी है और एनएससी के हेडक्वार्टर बुल्ढाना के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ऑफिस के सामने ये चेन हंगर स्ट्राइक चल रही है। 3 सितंबर को NAC leader mister S N Berwar and mister R M Prasapte ji ने फास्टिंग कर चेन हंगर स्ट्राइक को आगे बढ़ाया। साथियों, और इसके अलावा प्रधानमंत्री मोदी जी के नाम पर ज्ञापन कलेक्टर साहिब को सौंपा। साथियों, दूसरा अपडेट निकल कर आ रहा है all Orissa EPF pensioner association की तरफ से प्रधानमंत्री मोदी जी, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी और श्रम मंत्री मनसुख मांडविया जी, इसके अलावा धर्मेंद्र प्रधान जो ऑनरेबल एजुकेशन मिनिस्टर है उनको, जुआल ओरम जो ऑनरेबल यूनियन मिनिस्टर है उनको, और अश्विनी वैष्णव जो रेलवे मिनिस्टर है उनको, और जितेंद्र सिंह जी जो ऑनरेबल मिनिस्टर स्टेट है personnel public grievance and pension उनको all India EPF pension association की तरफ से ज्ञापन और लेटर सौंपा गया है 3 सितंबर 2024 को। और इस लेटर में फिर से दोहराया गया है कि EPS 95 pension को लेकर 80 लाख से ज़्यादा पेंशनर्स आज संघर्ष कर रहे हैं। आज उनको 500 से साढ़े तीन हज़ार के बीच में एवरेज पेंशन मिल रही है सरकार की तरफ से। मिनिमम पेंशन हज़ार रुपये है, लेकिन बहुत सारे पेंशनर ऐसे हैं जिनको हज़ार रुपये भी पेंशन नहीं मिल रही है। All India EPF pension association की तरफ से साथियों नौ हज़ार रुपये प्लस डीए की मांग की जा रही है। यहाँ एनएससी सात हज़ार पाँच सौ प्लस डीए की मांग कर रही है, वहीं यह association all India EPF pension association नौ हज़ार प्लस डीए की मांग कर रही है। साथियों, हमने पहले भी कवर किया कि इस तरह के अलग-अलग एसोसिएशन पूरे देश में बने हुए हैं जो अपनी तरफ से अलग-अलग डिमांड करते हैं और सरकार को अप्रोच करते हैं। साथियों, इसी वजह से एक संगठन दिखाई नहीं पड़ता है और सरकार हर बार इसी को देखते हुए पेंशनरों की मांगों को टरका देती है, क्योंकि साथियों कोई पेंशनर एसोसिएशन 9000 की मांग कर रहा है, कोई 10,000 की कर रहा है, कोई 5,000 की कर रहा है, कोई साढ़े सात हज़ार की कर रहा है। तो साथियों, ये एक तरह से एकता नहीं दिखती है और ऐसा लगता है कि सारे पेंशनर बिखरे हुए हैं, पूरे देश में पेंशनरों में एकता नहीं दिखती है। इसी का फ़ायदा सरकार उठाती है। लेकिन साथियों, एनएससी का प्रयास तो काफ़ी काबिल तारीफ़ है, बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, पूरे देश में फैला हुआ है, लेकिन all India EPF pension association भी लगातार प्रयास कर रहा है, लेकिन इनकी जो मांग है वो 9000 प्लस डीए की मांग ये कर रहे हैं। तो साथियों, ये दूसरा update all Orissa EPF pension association की तरफ से था। इसके अलावा जो तीसरा अपडेट निकल कर आ रहा है वो साथियों निकल कर आ रहा है गुजरात के member of parliament Shobhaben M Bairwa ji ने श्रम मंत्री मनसुख मांडविया जी को एक लेटर लिखकर eps 95 pension बढ़ोतरी की सिफारिश की है। जहां साथियों ये लेटर यहाँ पर आप देख सकते हैं, 31 अगस्त को इन्होंने लिखा था। यह है शोभाबेन एम बेरवा जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है साबरकांठा गुजरात से। इन्होंने मनसुख मांडविया जी को पत्र लिखकर बताया है कि किस तरह से 15 लाख से ज़्यादा गुजरात के पेंशनर है जो मात्र 300 से ढाई हज़ार रुपये के बीच में एवरेज पेंशन ले रहे हैं और इनको 7,500 प्लस डीए की जो इनकी मांग है जल्दी से जल्द पूरा करें। NSC leader commander Ashok Rawat ji ने एनएससी दल के साथ में हमसे अप्रोच किया है और लगातार वे सरकार के साथ में भी अप्रोच कर रहे हैं। वृद्ध पेंशनरों की जायज़ मांग को देखते हुए इन्होंने लेटर लिखा है श्रम मंत्री मनसुख मांडविया जी। तो ये साथियों बड़ी अपडेट है क्योंकि ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है साबरकांठा गुजरात से शोभा बेन एम बेरवा, तो इन्हों का पत्र श्रम मंत्री जी को पहुंचा है। तो साथियों ये भी एक बड़ी अपडेट होती है। तो साथियों ये तीन महत्वपूर्ण अपडेट 3 सितंबर 2024 तक हमें प्राप्त हुई जो आप तक हमने पहुंचाया। साथियों आपको ये अपडेट कैसी लगी, आपकी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पेंशनरों के और एनएससी के प्रयास आपको किस तरह से लग रहे हैं, अपनी राय ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। इसी तरह के वीडियो और प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रखिए ताकि कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।